बहुत सिंपल चीज़ है। आज हम लोग समझेंगे love bombing को और गैस लाइटिंग को। आखिर ये दो टर्म है। ये दो टर्म अगर आपने यंग एज में समझ लिया तो कभी धोखा नहीं खाएँगे। तो सबसे पहले बात करते हैं love bombing की। Love bombing क्या होता है? देखिए, एक दिन में किसी लड़की को लड़के का या किसी लड़के को लड़की का 200, 500, हज़ार मैसेज जो 200, 500 मैसेज आ जाए, I love you, क्या आपने खाना खा लिया, I love you Babu, I love you सोना, ये इसको बोलते हैं love bombing. ये बहुत कॉमन है और कई लोगों ने इसको महसूस किया होगा। और ये अतिरेक जो होता है ना प्रेम का, वो कई जगह देखने को मिलता है। और सामने वाला एकदम चारों खाने चित्त, उसको बड़ी खुशी मिलती है। कोई लड़की अगर लड़के को सौ मैसेज एक, एक दिन में करिए, love you love you love you love you सोना या लव you बाबू, तो उसको बड़ा अच्छा लगता है उसको, ठीक है। तो ये क्या सचमुच का लव होता है? नहीं। कोई भी व्यक्ति सबसे पहला प्रेम खुद से ही करता है। तो अब क्या है ना, दूसरों से प्रेम दिखा के दरअसल वो खुद से ही प्रेम किया जा रहा है कि देखो मैं अपने आप से प्रेम कर रहा हूँ या कर रही हूँ। इसको बोलते हैं love bombing. Love bombing के जस्ट बाद की जो घटना होती है उसको बोलते हैं, बिल्कुल जो आपने स्क्रीन पे पढ़ा, ठीक है। तो ये जो गैस लाइटिंग होती है, इसके बाद होती है गैस लाइटिंग। इसको कैसे इसको समझते हैं? देखिए, इसको ऐसे समझते हैं कि जैसे love bombing होता है तो उसकी एक मियाद होती है, फिर छोटी मोटी गलतियाँ खोजी जाती है और छोटी मोटी गलतियों को खोजने के बाद कड़वी बातें, बहुत कड़वी बातों से ऐसा एहसास कराया जाता है कि उसके ऐसा निकृष्ट प्राणी यानी छोटा प्राणी तो कोई है ही नहीं, और उसने कितना बड़ा पाप कर दिया। और ये, ये सब बहुत छोटी-छोटी बातों पर होता है। जैसे कि ऐसा हो सकता है कि जो कपल हों, ठीक है, वो 10 या 15 मिनट लेट हो जाएं या उनके मोबाइल पे किसी और का फ़ोन हो जाए और सामने वाला जो पार्टी है, विरोधी पार्टी है, जो उसका प्रेमी या प्रेमिका जो भी है, वो उसके ऊपर चढ़ जाए और बहुत बुरी तरह से उसको ह्यूमिलिएट करे। इसको बोलते हैं गैस लाइटिंग। तो हमेशा याद रखिए कि प्रेम जो है ना, ये एक दर्शन का विषय है, ना कि प्रदर्शन का। तो ऐसे विषय में कोई अगर ज़्यादा ही प्रदर्शन कर रहा है तो इसको बोलेंगे love bombing. और जब इस, ये इसका फेज है, ये जल्दी ये फेज ख़त्म हो जाता है, तब जो नीचा दिखाने का फेज होता है, ये होता है गैस लाइटिंग। जो अभ्यर्थी हैं, जो छात्र हैं, उनको love bombing और गैस लाइटिंग दोनों से बचना चाहिए। मैं ये नहीं कहता हूँ कि अनुभव बिल्कुल बेकार होते हैं या बिल्कुल ख़राब होते हैं।
ऐसा नहीं है। देखिए, काफ़ी टाइम जो होता है ना, इन सब कारणों में बर्बाद होने का पूरा चांस होता है और समय ही सब कुछ है। मैं ये नहीं कहता कि आप अनुभव लीजिए ही नहीं जीवन का, लेकिन उस अनुभव को लेने के चक्करों में आप डिप्रेशन के शिकार हो जाएं और डिप्रेशन भी ऐसे समय में जब आपको कम दिन की मोहलत मिली हो, दो साल, तीन साल या चार साल की, तो वैसे समय में आप क्या करेंगे, खुद को एक ठगा हुआ जो है प्राणी महसूस करेंगे। और समय गुजर जाने के बाद आप जो है ना मतलब बहुत ज़्यादा खुद को कोसेंगे, ये बहुत और ख़राब फेज होती है। तो समय जो है वो बहुत सारे मामलों में कई लोगों का यूं ही बर्बाद हो जाता है, लेकिन हमें समय से ऐसे चीज़ों को सीख लेना चाहिए ताकि ये हमारे लिए और हमारे आने वाले जीवन के लिए ये काफ़ी उपयोगी होता है। तो चलिए हम लोग फिर मिलेंगे, मिलते रहेंगे। जय हिंद।